भरवसा कोई एक तोड़ता है और नफरत सबसे होने लगती है। कुछ लोग इतनी जहरीली प्रजाती के होते हैं कि जिनके बोलने से पहले ही हमें पता होता है कि ये जहर ही उगलेंगे। हौशना होना चाहिए बस जंदगी तो कहीं से भी शुरू की जा सकती है। सीधे इंसान को कभी दोखा मत देना क्योंकि सीधे इंसान का जवाब उपर वाला टेड़े तरीके से देता है। एक दिन ये दर्द आपको हर दर्द सहना सिखा देगा। पैलेंट तो जादातर लोगों में होता है लेकिन हिम्मत बहुत कम लोगों में होती है। और जिन्दगी में वे ही लोग आगे बढ़ पाते हैं जिन में हिम्मत होती है। आपका मन आपका आउजार है इसके मालिक बनना सिखो गुलाम बनना नहीं मेरे होने का असर तुम पर मेरे ना होने के बाद दिखेगा। आप अपने राज किसी को मत बताओ क्योंकि अगर आप अपने राज खुद नहीं छुपा सकते तो आप दूसरों से कैसे उम्मीद करते हो कि दूसरा आपके उस राज को छुपाएगा। ये आदत आपको एक दिन बरबाद कर देगी। मुझे फुरसत कहा कि मौसम सुहाना देखूं तेरी यादों से निकलूं तब तो जमाना देखूं अगर जिन्दगी में कुछ नया पाना चाहते हो तो कुछ पुराना छोड़ना ही पड़ेगा। मुझे मनजूर थे वक्त के सबसे तम मगर तुम से मिलकर बिछड जाना ये सजा सबसे ज़ादा लगी। मा और पेड दोनों के आचल में च्छाओं है कृप्या इनका सम्मान करना सीखो। अरे नबस क्या खाक बोलेगी जो दिल पे घुजरी है वो दिल ही चानता है। खतरनाक लोग पहले अपना अपन दिखाते हैं फिर जब हम उन पर हजसे जादा भरोसा कर लेते हैं तो फिर वो अपनी आउकाद दिखा देते हैं। अकसर बहुत देर हो जाती है जुठे लोगों को पहचानने में। ओपन और क्लोज दोनों विरोधी शब्द हैं लेकिन कितने मज़े की बात है कि हमारा मन ओपन उसी के सामने होता है जो हमारे दिल के बहुत क्लोज होता है। किसी भी इंसान की सहनशीलता एक खिचे हुए धागे की तरह होती है। एक जरूरत से ज़ादा खिच जाने पे उसका तूटना पक्का हो जाता है। कभी-कभी जिन्दगी में कुछ सक्त फैसले लेने पड़ते हैं और वही फैसले आपकी पूरी जिन्दगी को बदल देते हैं। जिसे कोई नहीं सुधार पाता उसे एक दिन कुद्रत का डंडा सुधारता है। बैटकर खामोश अब हम तुम्हें आजमाएंगे। देखते हैं अब हम तुम्हें कभ यादाएंगे। है बहुत अंधियारा अब सूरज निकलना चाहिए। जिस तरह से भी हो ये मौसम अब बदलना चाहिए। कभी खुद पे कभी हालात पे रोना आया, जब बात निकली तो हर बात पे रोना आया। बढ़ती हुई समझ जिंदगी को मौन की तरफ ले जाती है। खुद को कमजोर समझना इस दुनिया का सबसे बड़ा पाप है। एक वक्त के बाद हर कोई गैर हो जाता है। उम्र भर किसी को अपना समझना बस आपका वहम होता है। खाली जेब के साथ दुनिया तो नहीं घुम पाया, लेकिन खाली जेब ने सारी दुनिया की सच्चाई दिखा दी। बताओ तो जरा कैसे निकलता है जनाजा उनका जो लोग अंदर से मर जाते हैं। ये दिल का दर्द आँखों से बया होता है। जरूरी नहीं कि हर जखम का अनशाह होता है। जिन्दगी में अगर खुश रहना हो तो दूसरों की बकवास को आप अन देखा कर ना सीख लो। इंतजार की हद भी अजीब होती हैं। ना दरवाजा बंद होता है और ना आखे बंद होती हैं। चमतकार सरफ उनी के साथ होते हैं जिनके मन में विश्वास भरा होता है। रोना उसी के सामने जो आशू गिरने का दर्द समझ सके। दुआएं लेना उसी से जो दुआएं दिल से दे सके। और रिष्टा रखना उसी से जो आपके रिष्टे का मोल समझ सके। इंसान घर बदलता है, लिबास बदलता है, रिष्टे बदलता है, दोस्त बदलता है, लेकिन पता है वो फिर भी परिशान क्यों रहता है, क्योंकि वो खुद को कभी नहीं बदलता, जखम वही है जो छुपा लिये जाए, जो दिखा दिया जाए, उसे तमाशा कहते हैं, मतल तो कभी भी किसी के नहीं होते जो दोस्त और रिष्टों को कपड़ों की तरह बदलते हैं। रिष्टे खराब होने की एक वज़य ये भी है कि लोग अक्सर तूटना पसंद करते हैं लेकिन जुकना पसंद नहीं करते। कमाल की बात है ना, पैसा इंसान को उपर ले जा सकता है लेकिन इंसान पैसा उपर नहीं ले जा सकता। किसी के अंदर प्रेम जगा कर उसे छोड़ देना, उसकी हत्या करने के बराबर होता है। प्रोध और आंधी दोनों बराबर होते हैं, शान्त होने के बाद ही पता चलता है कि कितना नुक्सान हुआ है। सही बाते पढ़ने की आदत हो, तो सही बाते करने की आदत अप बन जाती है। एक अलग ही पहचान बनाने की आदत है मेरी, क्योंकि तकलीफों में भी मुश्कुराने की आदत है मेरी। क्यों बनू में किसी और की तरह है, जब जमाने में कोई मुझसा नहीं, काटो का क्या गिला, वो तो मजबूर है अपनी फित्रत से, दुख तो तब हुआ, जब फूल भी जख्म देने लगे। रात भर जलता रहा ये दिल उसी की याद में समझ नहीं आता, दर्द प्यार करने से होता है या याद करने से, मन की सोच अगर सुन्दर हो तो सहरा संसार सुन्दर लगता है, उजडा उजडा सा हर शहर लगता है, हमें तो ये कुद्रत का कहर लगता है, इनसान ने की ऐसी भी क्या तरक्की कि आजकल इंसान को ही इंसान से डर लगता है। तमन्नाएं जब दिल से रुकसत हो गई, यकीन मानिये, जिन्दगी में फुर्सत ही फुर्सत हो गई। होता होगा उनर्चुप रहने का लोगों में, हम में तो साफ साफ कहने का एब है यारो, पनाह मिल जाए रुख को जिसका हाथ छूकर उसी हथेली पर अपना घर बना लेना। पहले जो आयू में बड़े होते थे, उनका सम्मान होता था, अब जो आय में बड़ा होता है, उसका सम्मान होता है। अक्सर हम उन्हीं लोगों के हाथों अपना मजाग बनवाते हैं, जिनने हम कमजोर लहमों में अपनी सारी सच्चाई बता देते हैं। कुछ लोग तो इसलिए भी जी रहे हैं, क्योंकि वो मर नहीं सकते। दुनिया का यही दस्तूर है साथ वहां तक मतलब जहां तक। जितना बदल सकते थे बदल दिया खुद को, अब जिसको शिकायत है वो खुद को बदले या फिर अपना रास्ता बदले। कोई अच्छा इंजीनियर मिले तो बताना, मुझे इंसान को इंसान से जोडने वाला फुल बनवाना है, बहते आसों को रोकने वाला बांध बनवाना है, और सच्चे संबंदों में पड़ती दरारों की मरम्मत करवाना है। उसके हालात पे भी आप गौड जरूर करना, जो आपसे हमेशा पूछता है कि आप कैसे हैं। वजह नहीं चाहिए तुझे सोचने की, तुम वो खयाल हो जो मुझ में से कभी चाता ही नहीं। जो लोग महबबत की कदर करते हैं, अकसर महबबत उन्हें रुला देती हैं। कोई जंजीर नहीं, फिर भी कैद हूं तुझ में, मुझे मालूम न था कि तुझे ऐसा हुनर भी आता है। जैसे तूटी हुई नीन सरदर्द बन जाती है, वैसे ही तूटा हुआ भरोसा, जिंदगी भर का दर्द बन जाता है। वक्त एक जिसा नहीं रहता साहब, उन्हें भी रोना पड़ता है, जो दूसरों को रुलाते हैं। सची महबद जिंसे हो जाती है न, तो उनकी इज़्ड महबद से भी बढ़कर की जाती है। रिष्टा वही खास होता है जिसमें कोई दिखावा नहीं होता। आप किसी के लिए चाहे अपना वजूद भी दाओं पर लगा दो वो तब तक आपका है जब तक आप उसके काम के हो जिस दिन आप उसके काम के नहीं रहोगे या कोई गलती कर दोगे उस दिन वो आपकी सारी अच्छाईयां भूलकर आपको अपनी आउकाद दिखा देता जो जितना जूटा है लोग उसके उतने दिवाने हैं। बुरे वक्त में भी एक अच्छी बात होती है। जैसे ही ये आता है ना तो फालतू के लोग आपकी जिन्दगी से अलविदा हो जाते हैं। बुरा वक्त तो एक दिन बदल जाएगा लेकिन बदले हुए लोग शायाद रहेंगे। अब कोई उमीद ही नहीं है जिन्दगी में बस जो चल रहा है जैसे चल रहा है चलने दो। हम वो हैं जो हमें हमारी सोचने बनाया है। इसलिए इस बात का ध्यान रखिए कि आप क्या सोचते हो। जो लोग तनहाई पसंद करते हैं उन्हें समझना आस असान नहीं होता। शुक्र है परिंदों को नहीं पता उनका मजहब क्या है वरना आसमान से भी खून की बारिश होती। हम सब एक दिन महज एक याद बनकर ही रह जाएंगे। इसलिए कोशिश करना कि एक अच्छी याद बनकर इस दुनिया से जाओ। लापरवाही ही भली है जनाब परवाह करो तो लोग सस्ता समझ लेते हैं। मिट्टी का गीलापन जिस तरह पेड़ की जड़ों को पकड़ कर रखता है। ठीक उसी तरह शब्दों का मीठापन मनुश्य के रिष्टों को पकड़ कर रखता है। जिंदगी की किताब का हर पन्ह बेमिसाल है। कुछ में उनका ख्याल है। मेरे रिष्टेदारों ने मुझसे कहा कि खूब तरक्की करना। फिर मैंने उनसे पूछा कि क्या आप मेरी तरक्की सहपाओगे। हामोशी से भी नेक काम होते हैं। मैंने देखा है पेड़ों को च्छाओं देते हुए। इंतजार अगर लंब नहीं लगा सकता। जिस प्रकार नीबू के रिष्ट की एक बूंद हजारों लीटर दूद को बरबात कर देती है। उसी प्रकार मनुश्य का एहंकार भी अच्छे से अच्छे रिष्टों को खतम कर देता है। जब भविश्य धुंदला पढ़ने लगे तब आपको अपन भी खुद है और संभलना भी खुद है। आप जितना डरोगे लोग आपको उतना ही डराएंगे और अगर आप हिम्मत करोगे तो बड़े बड़े भी आपके आगे सर जुकाएंगे। काम्याब होने के लिए इन दोनों का होना बहुत जरूरी है। एक वो जो तुम्हें प भूल गए हैं। जितना सचा इश्क होगा दर्द उतना ही जादा होगा। जितनी कम उमीद रखोगे आप सिंदगी में उतना ही कुछ रहोगे। अगर किसी के स्वाभी मान पर बार बार ठेस पहुचाई जाए तो रिष्टा कितना ही प्यारा क्यों नहों आखिर में बहुत लड़ना पड़ता है। तुझ से दूर जाने का कोई इरादा न था पर हम रुकते भी आखिर कैसे जब तू ही हमारा न था। नाराजगी तो तब रहेगी ना जब हम नजर आएंगे अगर हम खो गए तो कभी मिल नहीं पाएंगे। पहले खुद पर ध्यान दो फि जहां से सफलता के हथियार मिलते हैं। आप उनके लिए जीना सिखो जो आपके लिए मरने को भी तैयार हूं। आपको कितने लोग पहचानते हैं उसका कोई महत्व नहीं है। मगर क्यू पहचानते हैं इसका महत्व है। अच्छा सोचोगे तो अच्छा होगा, बुरा इसलिए जिन्दगी में हमेशा अच्छा सोचो, दिल बड़ा होना चाहिए, बाते तो सब बड़ी-बड़ी कर लेते हैं, राजा की तरह जीने के लिए गुलामों की तरह मेहनत करनी पड़ती है, मत सोना किसी की गोद में सर रख कर, क्योंकि जब वो छोड़ता है, तो रेशम के तकी पर भी नींद नहीं आती, दूसरों पर काबू करना असली ताकत नहीं है, भुद पर काबू करना असली ताकत होती है, सिर्फ हुनर होने से कुछ नहीं होता, सफलता को पाने के लिए आपको अपने हुनर का इस्तमाल करना पड़ेगा, ना नफरत है अब उन से, ना महबत बची है ना इंतजार है अब उनका ना कोई शिकायत बची है होई हुई चीज को याद मत करो और जो मिला है उसे बरबाद मत करो हमारी हार इसमें नहीं है कि कोई दूसरा हमें नहीं पहचानता हमारी हार इसमें है कि हम खुद खुद को नहीं पहचानते हामोशी ही बहतर है तोकि बातों से ही बाते बिगड जाती है मौत से पहले भी एक मौत होती है बिछड़कर देखो जरा एक बार अपनी महबत से भरोसे में इतने भी अंधे मत बनो कि पास वाले का असली रंग ही आपको दिखाई ना दे जो वफादार होते हैं वो हर किसी के दिवाने नहीं होते निभाने वाले ही तो नहीं मिलते चाहने वाले तो हर मोड पर खड़े हुए है अच्छे लोगों की परिक्षा कभी मत लीजिए क्योंकि वो पारे की तरह होते हैं जब आप उन पर चोट करते हैं तो वो तूटते नहीं हैं लेकिन फिसल कर चुपचाप आपकी जिन्दगी से निकल जाते हैं याद रखना जरूरत से जाधा अच्छे बनोगे तो जरूरत से जाधा इस्तमाल किये जाओगे जो आपके जजबातों की कदर ना करे उसके पीछे पागल होना प्यार नहीं बेवकूफी है चहरा क्या बया करेगा दास्ता हमारी जो दिल पे गुजरी है वो दिल ही जानता है हर रिष्टे में अमरत बरसेगा शर्ट सरफ इतनी है कि शरारते करो साजशे नहीं खुश नसीबी में बस एक ही एब है कि वो बदनसीबों के घर नहीं आती खुश लोग आपसे सरफ उतना ही प्यार करते हैं जितना वो आपको इस्तमाल कर सकते हैं जहां उनका मतलब खतम हो जाता है वहां उनका प्यार भी खतम हो जाता है लोग चुराने लगे हैं शायरियां मेरी, गुजारिश है, कभी मेरा दर्द भी चुरा कर देखो बड़ा आदमी बनना अच्छी बात है, लेकिन अच्छा आदमी बनना बड़ी बात है कुछ अधूरापन था जो पूरा हुआ ही नहीं कोई मेरा था जो कभी मेरा हुआ ही नहीं थोड़ी बहुत कमियां भी जरूरी है इंसान हो तो इंसान लगना भी जरूरी है सच्चे रिष्टों की खूपसूर्ती एक दूसरे की गलतियों को सहन करने में क्योंकि बिना कमियों का इंसान ढूनने निकलोगे तो जिन्दगी में अकेले रह जाओगे आज तेरी यादों का खजाना बेच पाते हम हमारी भी गिंती आज अमीरों में होती कुछ पन्ने क्या फटे जिन्दगी की किताब के समबल कर चल नादान ये इंसानों की बसती है अरे ये तो रब को भी आजमा लेते हैं फिर तेरी क्या हस्ती है कदर किया करो उनकी जो आपके बेरुखे वहवार के बाद भी आपसे प्यार से बात करते है समय रहते पूछ लिया करो कि कैसे हो कहीं ऐसा नहो कि ये पूछना पड़ जाए कि ये कैसे हो गया उम्मीद जिन्दा रखिये साहाब देखना आज हसने वाले कल तालियां बजाएंगे जो हर किसी पे मर जाए वो मर ही जाए तो अच्छा है जाती सिर्फ दो ही हैं इस्त्री और पुरुष और धरम सिर्फ एक ही है इंसानियत बाकि सब पाखंड और धंदा है आपकी जिन्दगी में तब तक कुछ नहीं बदलेगा जब तक आप खुद को नहीं बदलोगे भरोसा रखो हम जब कहीं किसी का अच्छा कर रहे होते हैं तब हमारे लिए भी कहीं कुछ अच्छा हो रहा होता है सुबह होने तक फूलों को भी पता नहीं होता कि मंदर जाना है या कबर पर इसलिए जिन्दगी जैसी भी है इसे हस खेल कर जिया करो क्योंकि चिंता करके आप कुछ नहीं बदल पाओगे कुछ लोगों को कभी माफ नहीं करना चाहिए फिर चाहे रिष्टे तूट जाए या कोई साथ छोड़ के चला जाए आजकर लोग इतने गिर गए हैं कि वो बस फाइदा उठाना ही जानते हैं आप जितनी सच्चाई से रिष्टे निभाएंगे लोग उतना ही ज़दा आपका दिल दुखाएंगे आपके जजबाद आपके वक्त और पैसों से भी ज़दा एहमियत रखते हैं इसलिए उन्हें वहीं खर्च करो जहां उनकी कदर हो खुद को दूर रखना दुनिया की चाल से यहां किसी को फर्क नहीं पड़ता हमारे अच्छे या बुरे हाल से लोग भले ही पहचानते नाम से हों लेकिन याद तो इनसान के सुभाव को ही रखा जाता है अरे आदमी तो दुख में काम आना चाहिए खुशी में तो हिजडे भी नाचने आ जाते हैं गलत लोगों से ज़्यादा सजा तो आज की दुनिया में शरीफ लोगों को मिलती है जिन्दगी में गलत लोगों के आने का कभी अफसोस मत करें क्योंकि गलत लोग भी आपको कोई न कोई सही सीख दे कर ही जाते हैं सम्मान चाहे सब का करो लेकिन इज़त उतनी ही दो जितनी सामने वाला आपको देता है तेरे बदल जाने का कोई दुख नहीं है मुझे मैं तो बस अपने भरोसे पे शर्मिंदा हूं कई बार आप किसी चीज़ की एहमियत तब तक नहीं समझ पाते जब तक वो चीज़ आपकी जिंदगी से चली नहीं जाती दुख दिमाग की उपज है आप जितना सोचोगे दुख उतना ही बढ़ता जाएगा जब पैसे आते हैं तो इज़त भी आती है लेकिन याद रखना वो इज़त पैसे की है तुम्हारी नहीं पहले डर लगता था कि लोग क्या कहेंगे अब डर लगता है कहीं मैं ही कुछ उने सुना न दूँ बेवफा औरत हर जगह मू मारके खुद को हीरोईन समझती है लेकिन असल में वो एक धोलक है आत्म विश्वास की हानी होने लगे उस डर का अंत करना बहुत आवश्यक हो जाता है जो आपकी भावनाओं को जान कर भी आपको तकलीफ देता है वो इनसान आपका अपना कभी नहीं हो सकता अकेले रहना दोगले और जुटे लोगों में रहने से कई गुणा बहतर तरसी की जिंदगी में अगर आपको बार-बार जलील किया जाता है तो उसकी जिंदगी से आप ऐसे निकल जाओ जिसे कभी थे ही नहीं गुस्दा भी उन्हीं पर करो जिस पर आपको यकीन हो कि वो तुम्हें मना लेगा रोने से दर्द खत्म नहीं होता लेकिन दिल को सुकून जरूर मिलता है रिष्टे निभाने के लिए खुबसूरत नहीं बलकि समझदार साथी की जरूरत होती है पहंकार भी आवश्चक है जब बाते अधिकार, चरित्र और सम्मान की हो जिन्दगी में पैसे और पावर को नहीं स्वभाव और संबंधों को एहमियत देनी चाहिए जिन्दगी को बहतर बनाने के लिए मेरे साथ क्या हो रहा है सोचने के भजाए मैं क्या कर रहा हूँ ये सोचना शुरू कर दीजिए एक तेरा ही प्यार सच्चा है मां और उकी तो शर्ते ही बहुत है जब जिन्दगी की गाड़ी सही पट्री पर होती है तो सब साथ चलते हैं लेकिन जब जब जरा सा रास्ता खराब होता है तो कोई साथ नहीं देता चाने वाले तुम्हें हजारों मिलेंगे लेकिन परवा करने वाला हर कोई नहीं होता अब मुझे रास आ गया है अकेलापन अब आप अपने वक्त का अचार डाल लीजिए दोस्ती के बाद महबबत हो सकती है लेकिन महबबत के बाद दोस्ती कभी नहीं हो सकती क्योंकि दवा मरने से पहले काम आती है मरने के बाद नहीं शत्रंज में वजीर और जिन्दगी में जमीर अगर मर जाए तो समझो खेल ही खतम उडान तो भरना है चाहे जितनी बार गिरना पड़े सपनों को पूरा करना है चाहे खुद से ही क्यों न लड़ना पड़े खत्रा दुश्मनों से नहीं बलकि आसपास के लोगों से होता है क्योंकि नाव बाहर के पानी से नहीं अंदर के छेत के कारण डोपती है कभी कभी अपने ही अपनों का ऐसा तमाशा बनाते हैं कि वो अपना कहलाने के लायक ही नहीं रहते प्यार कभी भी किसी से भी हो सकता है क्योंकि बुद्धी ब्रष्ट होने की कोई उम्र नहीं होती हम जो हैं वो सरफ हम जान सकते हैं लोग तो बस अंदाजा लगा सकते हैं कोई नहीं मरता किसी के बगैर हर किसी को जीने की नई वजह मिल ही जाती है दुनिया का सबसे कीमती तुहफा अच्छा हमसफर होता है जो कीमत से नहीं किसमत से मिलता है हम बदले नहीं हैं बस दुनिया को समझ चुके हैं अपना भी एक उसूल है सवाल जिस भाषा में करोगे जवाब उसी भाषा में मिलेगा महबबत का मजा तो पागलपन में है समझदारियों में तो इश्क घुटन बन जाता है हम हम हैं जनाब फिर आप कोई भी हो हमें कोई फर्क नहीं पड़ता जो हृदय से दिया जा सकता है वो हाथ से नहीं और जो मौन से कहा जा सकता है वो शब्दों से नहीं दिखावे के शरीफ बनने की आदत नहीं है हमारी शब्द अच्छा हो या बुरा खुले आम बोलते हैं तूटा हुआ दिल और गिरते हुए आशू की कदर रब के सिवा और कोई नहीं जानता जिन्दगी हमें सिखाती है कि अगर शांती चाहिए तो दूसरों की शिकायत करने से बहतर है आप खुद को बदल लो क्योंकि पूरी दुनिया में कारपेट बिछाने से खुद के पैरों में चपल पहलेना जादा आसान होता है सब कहते हैं कि दुनिया मतलबी है लेकिन ये कोई नहीं कहता कि मैं भी मतलबी हूँ जीवन में कुछ लोग ऐसे भी मिल जाते हैं जो अंजाने होकर भी अपनों से बढ़कर इसने और सम्मान दे जाते हैं और कुछ अपने होकर भी जिन्दगी में दोखा दे जाते हैं एक नया सबक सीखा है जिन्दगी से आप किसी की जितनी कदर करोगे आप उतना ही परिशान रहोगे जिन्दगी ने एक बात सिखाई है जो आप से बात करना बंद कर देता है फिर वो दूसरों से आपके बारे में बात करने लगता है खुलकर उड़ने का शौक हमें भी है जिन्दगी मगर जिम्मेदारियों ने चकड़ के रखा है उम्र चाहे कोई भी हो जिन्दगी रोच कोई न कोई सबक जरूर सिखाती है शराफत का जमाना नहीं रहा है दोस्तो किसी को अगर जदा इज़द दो तो वो आपको बेवकूफ समझ लेता है अफसोस इस बात का नहीं कि जिन्दगी का तमाशा बना अफसोस तो इस बात का है कि सारे कलाकार अपने ही थे आप सिर्फ मुस्कुरा दीजिए और कह दीजिए कि मैं ठीक हूँ क्योंकि सच्चाई तो यही है कि यहां कोई किसी की परवाह नहीं करता रिष्टों में अगर एक बार भरोसा तूट जाए तो बात तो होती है मगर वो बात नहीं होती किसी ने सच ही कहा है जिसका दिल बड़ा और सचा होता है उसे दर्द भी उतना ही बड़ा मिलता है आजकल की जमाने में सबसे बुरा होता है दिल का अच्छा होना हम दोस्ती वहां करते हैं जहां जान से जादा जुबान की कीमत ہوتी है कुछ लोग मौम की तरह पिगल कर रिष्टे निभाते हैं और कुछ लोग उनी रिष्टों को आग लगा कर जलाते हैं लोग ये तो जानते हैं कि वो ऐसा है वो वैसा है पर लोग ये भूल जाते हैं कि वो खुद कैसे हैं इन छे लोगों से हमेशा सावधान रहना पांचवा हद से जादा अपनापन दिखाने वाले से और छठा बात-बात पर बदल जाने वाले इनसान से हम कितने सही हैं या गलत हैं ये सर्फ दो लोग जानते हैं एक हमारी आत्मा और दूसरा परमात्मा जो इनसान रोते रोते गुसे में सब कुछ बोल देता है वो सच्चा होता है क्योंकि गुसा और रोना इनसान को सच बोलने के लिए मजबूर कर देता है आज की सच्चाई बस यही है आप रुपए बनाईए लोग आपसे रिष्टे खुद बनाएंगे गमन में मत रहिए अर्ष से फर्ष तक आने में वक्त नहीं लगता हग सिरफ वही पर जताना चाहिए जहां पर किसी ने आपको हग दिया हो स्विकार करने की हिम्मत और सुधार करने की नियत हो तो इनसान बहुत कुछ सीख सकता है जो लोग साथ रहकर समार न सके वो हमारे किलाफ होकर हमारा क्या बिगाड लेंगे गल्ती उसकी नहीं मेरी थी अंजाम पता था फिर भी दिल लगा बैठे हर आसूं आँख में लाया ना करो दिल की हर बात सब को बताया ना करो लोग हाथों में यहां नमक लिये फिरते हैं इसलिए हर जक्म सब को दिखाया ना करो जब बहुत कुछ होता है कहने को तब इनसान अक्सर खामोश रहने लगता है लोग अपनी जगे बिलकुल ठीक होते हैं बस हम उने कुछ जादा ही अच्छा और अपना मान लेते हैं नजाने क्या लिखा है तकदीर में जिसे भी चाहो वो दूर हो जाता है जिसके पीछे तुम भाग रहे हो दो दिन दूर रहकर देखो बात करना तो दूर तुम्हें वो याद भी नहीं करेगा दुआ करो मैं कोई रास्ता निकाल सकूँ तुम्हें भी देख सकूँ और खुद को भी संभाल सकूँ हम सीख ही ना पाए मीठे जूट का हुनर पड़वे सचने हमसे कई रिष्टे छीन लिये जो रास्ता इश्वर ने आपके लिए खोला है उसे कोई भी बंद नहीं कर सकता नीन तो बच्पन में आती थी अब तो बस सो जाया करते हैं आप जिससे भी ये कह दोगे कि वो आपके लिए सबसे ज़ादा जरूरी है वह इंसान आपसे अपना हाथ छुडाने लगता है मैंने कभी किसी को अपने दिल से दूर नहीं किया बस जिसका दिल भर गया वो खुद ही मुझसे दूर हो गया मैंने सब को अपना बना कर देख लिया लेकिन कोई भी हमेशा के लिए अपना नहीं होगा जब सपने तूटे हो और अपने चूटे हो तो नीद की गोलियां भी बेसर हो जाती है दोखा खाने वालों को तो वक्त के साथ सुकून मिल जाता है मगर दोखा देने वालों को अभी सुकून नहीं मिलता हामोशी से महपत करने वाले उम्र भर वफाने भाते हैं दुश्मन तभी काम्याब होते हैं जब उनके पीछे अपनों के हाथ होते हैं मुझे लोगों को माफ करना तो आता है मगर दोबारा दिल में जगए देना नहीं आता हम अधूरे लोग हैं हमारी ना नींद पूरी हुई ना ख्वाप पूरे हुए आप नीचे गिर के देखो कोई उठाने नहीं आएगा आप ज़रा उड़कर तो देखो आपके अपने ही नीचे गिराने आ जाएंगे रिष्टों का संबंद सिर्फ रक्त से ही नहीं होता जो मुसीबत में हाथ थाम ले उससे बड़ा कोई रिष्टा नहीं होता वो मन बना चुके थे दूर जाने का हमें लगा हमें मनाना नहीं आता इनसान भी कमाल है ड्रामे में लोगों का दुख दर्द देखकर रो पड़ता है और असल में लोगों के दुख दर्द को ड्रामा समझ लेता है पवित्रता सिर्फ नफरत में हैं में तो लोग कपड़े भी उतार देते हैं कैसे कर लेते हैं लोग इश्क दोचार के साथ मुझे तो उसके बाद किसी का खयाल तक नहीं आया संबंधों को सिर्फ समय की ही नहीं समझ की भी जरूरत होती है महबत में हम सिर्फ उस शक्स से हा रहे हैं जो कहता था कि हम सिर्फ तुम्हारे हैं मजाग का सहरा लेकर लोग दिल की बात बोल जाते हैं अगर चुप कराने वाला कोई ना हो तो हालात मुस्कुराना सिखा देते हैं आपकी काम्याबी के पीछे सबसे बड़ा हाथ किसी और का नहीं आपके बुरे वक्त का होता है बहुत दर्द होता है उस वक्त जब हम किसी पर अंधे की तरह भरोसा करें और वो हमें महसूस करा दे कि हम वाकई में अंधे थे सोच अगर खूपसूरत हो तो सब कुछ अच्छा नजर आता है जो गुजर चुका है उसे पीछे मुड़कर कभी मत देखना वरना जो आगे मिलने वाला है आप उसे भी खोदोगे शरीर सुन्दर हो या ना हो पर शब्दों को जरूर सुन्दर होना चाहिए क्योंकि लोग चहरे भूल जाते हैं पर शब्दों को कभी नहीं भूलते कटिनाई आने से इनसान अकेला हो जाता है पर कटिनाई आने पर ही इनसान मजबूत होना सीख जाता है कोई नारास है तो रहने दो किसी के पैरों में गिरकर जीना हमें भी नहीं आता चूठी कस्मों से इनसान नहीं मरता बगर भरोसा जरूर मर जाता है